वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि software development contract क्या होता है। एक्चुअली uh, होता क्या है दोस्तों, बहुत डिटेल्ड में आपको मैं बताने वाला हूँ, इसलिए मैंने प्रेजेंटेशन भी रेडी किया ताकि आपको डिटेल्ड में समझा सकूँ। जब भी दोस्तों आप कोई बड़ा एप्लीकेशन बनवाते हो, एक्चुअली ये जो कॉन्ट्रैक्ट रहता है ये छोटे मोटे एप्लीकेशंस के लिए नहीं होता है, जो Template बेस्ड एप्लीकेशन होते हैं या फिर जिस एप्लीकेशन का बजट अराउंड ट्वेंटी या फिफ्टी के डाउन होता है, उसके बिलो होता है, तो उन सभी एप्लीकेशन के लिए ये कॉन्ट्रैक्ट मतलब कह कह लीजिए कि मतलब उतना ज़्यादा नहीं भी करोगे तो भी चलेगा। बट अगर आपका एप्लीकेशन ज़्यादा बड़ा है, ठीक है, जिसमें आपका दो लाख तीन लाख रुपए तक आपका खर्चा लग रहा है, ठीक है, तो उस समय आप चाहो तो ये कॉन्ट्रैक्ट developer से करवा सकते हो और कराना बहुत ज़रूरी भी होता है, वरना आपको आगे चल के नुकसान भी हो सकता है, बहुत प्रॉब्लम आ सकती है आपको, ठीक है। तो software development या फिर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है ये मैं आपको अब समझाता हूँ। What is software development contract? होता क्या है दोस्तों, जब आप कोई एक एप्लीकेशन बनवा रहे होते हो या फिर आप कोई गेम बनवा रहे होते हो या फिर कुछ भी आप developer से कोई बड़ा प्रोजेक्ट पे आप वर्क कर रहे हो या फिर वो गवर्नमेंट प्रोजेक्ट हो या फिर आपका खुद का प्राइवेट प्रोजेक्ट हो, ठीक है, तो उस टाइम क्या होता है कि जब आप जब किसी भी कंपनी या फिर किसी फ्रीलांसिंग से जब आप एक्चुअली जब कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट रहता है तो वो फ्रीलांसर को हायर नहीं करते हैं, वो किसी बड़ी कंपनी को देते हैं, ठीक है। पर अगर इस टाइम आपको पता है इस टाइम सभी वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, ठीक है, तो फ्रीलांसर भी आपके लिए ओके है, आप करवा सकते हो, वर्क डजेंट मैटर। लेकिन आप उनसे कॉन्ट्रैक्ट ज़रूर करवाइए कि वो जो एप्लीकेशन बनेगा या फिर जो आप बनवा रहे हैं गेम एप्लीकेशन कुछ भी बनवा रहे हो, बनने के बाद उसका जो राइट्स रहेगा वो किसके पास रहेगा, ठीक है, उसके बाद में उसमें क्या-क्या चीज़ें यूज़ हो रही हैं, समय कितना लगता है, बाकी सभी चीज़ों का कॉन्ट्रैक्ट करवाओगे तो उसमें फ़ायदा आपको ये होगा कि भविष्य में समझ के चलिए कि आपको सही समय पे डिलीवर नहीं हुआ आपका एप्लीकेशन, ठीक है, या फिर अगर डिले हो रहा है तो जिम्मेदारी बनती है developer या फिर उस कंपनी को बताने की कि डिले क्यों हो रहा है, ठीक है। प्लस आपका वर्क कितना हुआ है, इन सब चीज़ों की भी जानकारी आपको हर दिन या फिर हर वीक में मिलती रहती है, ठीक है। प्लस अगर आपका एप्लीकेशन बनने के बाद कुछ प्रॉब्लम आ गया, बग्स आ रहे हैं, तो भी आप टिकट रेज कर सकते हो, उनसे प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व, इस कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू बहुत सारी चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट आप ज़रूर करवाएं जब भी आप एप्लीकेशन बनवाने जाते हैं तो। हालांकि जब आप ये कॉन्ट्रैक्ट करवाएंगे तो कुछ चार्जेस आपको पे ज़रूर करने पड़ेंगे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जो नॉर्मल रेट्स लेते हैं अदर डेवलपर्स उससे ज़्यादा रेट वो developer या फिर वो कंपनी ले जो कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, क्योंकि उस टाइम वो जो डेवलपर्स होते हैं वो बन जाते हैं एक्चुअली वो आपके वर्क के लिए, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट किया ना उन्होंने, तो वो बन जाते हैं और आपके वर्क को वो ज़्यादा हाई प्रायोरिटी पे रखते हैं, तो ये बड़ा फायदेमंद रहता है, ठीक है। ये होता है एक्चुअल में software development contract, मतलब सारी चीज़ों का राइट्स जो है वो आपके पास रहे। खैर मैं आपको पॉइंट वाइज बता, पॉइंट वाइज बताऊंगा तो आपको अच्छे समझ में आएगा। देखिए सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि जो आपका एप्लीकेशन या गेम बनेगा उसका कोड किसके पास रहेगा, मतलब developer के पास रहेगा, उस कंपनी के पास रहेगा या फिर वो आपके पास रहेगा, ठीक है, क्योंकि पेमेंट तो आप कर रहे हो ना। देखो दो चीज़ें होती हैं जब आप सॉफ्टवेयर बनवा रहे होते हो, एप्लीकेशन हो गेम हो, उस समय क्या होता है कि जो आप अमाउंट पे कर रहे होते हो ना, एक्चुअल में वो जो अमाउंट है उत, मतलब उस अमाउंट में उस गेम का या उस एप्लीकेशन का बनना पॉसिबल नहीं होता है। तो कुछ डेवलपर्स क्या करते हैं या फिर कुछ कंपनीज क्या करती हैं कि आपका बजट एक लाख डेढ़ लाख का है तो वो बना के तो दे देंगे आपको, ठीक है, बट वो कोड नहीं देंगे आपको, कोड का राइट्स आपको नहीं देते हैं। वो इसलिए नहीं देते हैं क्योंकि वहाँ पे सिर्फ जो आपका बनाने में समय लगा, यानी कि सिर्फ डेवलपर की सैलरी निकल पाई है, कंपनी को उससे कुछ फ़ायदा नहीं हुआ है, ठीक है। तो वही सेम चीज़ों को अगर उस, उनके पास कोई दूसरा प्रोजेक्ट आता है सेम कैटेगरी का, तो वो उनको सेम कोड पे सेल कर देते हैं, ठीक है, ताकि उससे कंपनी को फ़ायदा हो। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो जब भी आप गेम या एप्लीकेशन बनवा रहे होते हो तो अगर आप ये कॉन्ट्रैक्ट करवाते हो तो इस कॉन्ट्रैक्ट में आप ये लिखवा सकते हो कि कोड आपको चाहिए और कहीं यूज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। दूसरा, अगर कहीं यूज़ हो रहा है तो उसका कुछ परसेंट अमाउंट आपको मिलना चाहिए, ठीक है। तीसरा, विदाउट आपके परमिशन या फिर अगर कहीं यूज़ हो रहा है तो उसमें कहीं ना कहीं आपके भी एप्लीकेशन का नाम आना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं, अ, मतलब ये एक्चुअली फर्स्ट पॉइंट है, कॉन्ट्रैक्ट में सारी चीज़ें लिखी रहती हैं, ठीक है, मतलब कोड्स के राइट्स के बारे में एवरीथिंग रहता है। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के ऊपर, stage of work, how do you determine how much work need to be done at each stage of the project. कहने का मतलब ये है कि समझ के चलिए कि आपने कॉन्ट्रैक्ट करवाया हुआ है, तो अदरवाइज क्या होता है कि आ, मतलब ऐस, वैसे अगर आप एप्लीकेशन बनवाने के लिए देते हो तो वो आपको क्या करते हैं, मतलब एक फाइनल डेट बता देते हैं कि भाई आपको इतने दिन में मिल जाएगा, वो उसी दिन आपको डिलीवर करते हैं। पॉसिबिलिटी ये भी है कि वो डिले कर दें पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, जितना डिले करें वो उस हिसाब से आपको डिलीवर करते हैं। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट अगर करवाते हो आप तो उसमें हर स्टेज पर, यानी कि विद इन वीक कितना काम होगा, ठीक है, विद इन वन मंथ कितना काम होगा, हर एक मतलब फर्स्ट स्टेज पे हम इस पे इस प्रोजेक्ट पे कितना काम करेंगे या फिर सेकंड स्टेज पे हम इसे कितना अपडेट देने वाले हैं, हर स्टेज की जानकारी उस कॉन्ट्रैक्ट पेपर में होता है, ठीक है। और वो होना मतलब आप अगर करवा रहे हो तो ये सारे पॉइंट्स को आप ज़रूर उसमें डलवाएं, तो आपके लिए बेनिफिशियल होगा वो, ठीक है। तो क्या होगा कि हर चीज़ मतलब समझ के चलिए कि आपका फर्स्ट स्टेज में आपका एप्लीकेशन कंप्लीट होगा और सेकंड स्टेज में उसमें ये सारी फंक्शनैलिटी ऐड होंगी, थर्ड स्टेज में uh, उसमें आप चाहो तो मतलब मतलब हार्डवेयर के बहुत सारे एक्सेसेस ले सकते हो, मतलब बहुत सारी चीज़ें रहती हैं कि हर हर हफ्ते में या फिर हर वीक में कितना उसमें अपडेट होगा, स्टेज वाइज उसमें आप प्रोजेक्ट को डिवाइड कर सकते हो, करवा सकते हो एक्चुअली डेवलपर से या फिर कंपनी से आप ये करवा सकते हो, ठीक है। तो ये होता है एक्चुअली सेकेंड पॉइंट में, ठीक है। अब थर्ड पॉइंट की तरफ मैं बढ़ता हूँ, पेमेंट। एक्चुअली पेमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। वैसे नॉर्मली अगर आप जाओ एप्लीकेशन बनवाने के लिए तो होता क्या है कि आ, मतलब जो डेवलपर्स रहते हैं या फिर कंपनीज रहती है वो हाफ अमाउंट पहले लेती हैं, या कुछ कंपनीज 25% अमाउंट लेती हैं पहले और 50% आपका काम करने के बाद वो आपका 50% अमाउंट लेती है एंड बाकी का एप्लीकेशन बनने के बाद लेती है। सब कंपनी का अलग अलग रूल रहता है, ठीक है। लेकिन अगर आप कॉन्ट्रैक्ट करवाते हो तो बाकायदा उसमें लिखा रहता है कि पेमेंट कब देना है, ठीक है, यानी पेमेंट कितने पार्ट में देने हैं और वो उसी टाइम पे जाना भी चाहिए। आप दोनों तरफ से सेफ रहता है एक्चुअली, डेवलपर और कंपनीज जो रहती हैं वो भी सेफ रहते हैं। अगर किसी पर्टिकुलर डेवलपर से आप बनवा रहे हो और ये कॉन्ट्रैक्ट करवाते हो तो यहाँ पे थोड़ा बहुत रिस्क आप भी, आपका भी रहता है। अगर आपने टाइम पे पेमेंट नहीं दिया तो आप भी फंस सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होगा, अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट करवाते हो तो पेमेंट भी आपको टाइम पे देना है और वो डिवाइडेड रहता है पेमेंट कि भाई इतने समय पे आपको मिल जाएगा। ये इसमें एक्चुअली कंपनीज का फ़ायदा होता है। फ़ायदा ये होता है कि अगर आप एप्लीकेशन बनवा रहे हो, बीच में कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वो आपकी प्रॉब्लम होगी, कंपनी की नहीं होगी, आपको देना ही पड़ेगा पेमेंट, ठीक है।
हालाँकि आप कॉन्ट्रैक्ट में ये भी लिखवा सकते हो कि किसी मतलब ज़्यादा हार्ड प्रॉब्लम है तो उस समय अगर आप नहीं पेमेंट देते हो तो कंपनी को समझ के लेना पड़ेगा, आप ये कॉन्ट्रैक्ट में करवा सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि समझ के चलिए कि आपका एप्लीकेशन नहीं बन पाया या फिर उन्होंने सही तरीके से नहीं बनाया जैसा आपको चाहिए था या फिर जैसा कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ था, तो उस कंडीशन में आप पेमेंट रिफंड भी ले सकते हो। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं पेमेंट सिस्टम, मतलब अगर ये कॉन्ट्रैक्ट आप करवाते हो, मतलब जब अभी जब भी आप software development या फिर app development का कॉन्ट्रैक्ट करवा रहे हो तो ये पॉइंट उसमें ज़रूर डालिए आप, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, कॉपीराइट मटेरियल्स किसके पास रहेगा, उसका ओनर कौन रहेगा, ठीक है। अब कॉपीराइट मटेरियल्स में क्या क्या आता है ये मैं आपको बता देता हूँ। जब एप्लीकेशन बन रहा होता है दोस्तों तो उसके अंदर सिर्फ कोड्स के कॉपीराइट नहीं होते हैं, उसके अंदर बहुत कुछ रहता है जो आप सेल कर सकते हो। जैसे यूआई डिज़ाइन हो गया उसका, आ, कोई किसी अदर पार्टी को आपका यूआई डिज़ाइन आ रहा है, अच्छा लग रहा है, तो वो आपके यूआई डिज़ाइन को खरीद सकता है, ठीक है, और उसका अमाउंट आपको मिलना चाहिए। तो कॉपीराइट मटेरियल्स में यूआई डिज़ाइन हो गया, लोगो हो गया, या उसमें छोटे छोटे जो भी यूज़ होते हैं पिक्चर्स वगैरह, उनका जो राइट्स होता है वो स्टार्टिंग में, क्योंकि वो डेवलपर्स जो कंपनी बना रही होती है उनके यूआई डिज़ाइनर्स वगैरह जो रेडी करते हैं, तो स्टार्टिंग में तो उनके पास ही राइट्स होता है वो, ठीक है। लेकिन आप चाहो तो वो राइट्स भी ले सकते हो। अब ये बात अलग है कि सब उसको क्या चार्जेस लेते हैं आपसे, जो डेवलपर्स या फिर कंपनीज क्या चार्जेस लेगी, ये मतलब मैं आपको नहीं बता सकता, पर आप उनसे बातचीत कीजिए, देखिए वो मतलब कॉन्ट्रैक्ट में आपसे ये सब चीज़ें दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं, इन सब चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ें भी सेल होती है बाद में। समझ के चलिए कि आपका एप्लीकेशन नहीं चला तो आप इन सब चीज़ों को सेल करके भी अपना पैसा रिकवर कर सकते हो, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, कैरेक्टरिस्टिक, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक्चुअली क्या है कि इस पॉइंट को अगर आप अपने कॉन्ट्रैक्ट में इंक्लूड करवाते हो तो जो आपका फाइनल एप्लीकेशन निकल के आएगा ना, मतलब फाइनल एप्लीकेशन आपका कैसा दिखेगा, उसके अंदर क्या फंक्शनैलिटी रहेगी, ये सारी चीज़ें आपको फर्स्ट डे में ही पता चल जाता है जिस टाइम आप कॉन्ट्रैक्ट करवा रहे होते हो, ठीक है। उसमें मतलब कितने फंक्शंस रहेंगे, कौन से पेज पे, कौन सी एक्टिविटी पे कौन सा बटन रहेगा, ये सारी चीज़ें आपको पता चलती है। कौन से एपीआई को यूज़ किया जा रहा है, प्लस उसके बाद में उसमें कितना अमाउंट या फिर कौन से पेमेंट गेटवे को डाला जा रहा है, सारी चीज़ें आपको उस कॉन्ट्रैक्ट में पता चल जाएगी अगर आप ये वाला पॉइंट डलवाते हो तो। क्योंकि उसमें क्या होता है, जो developer होता है वो आपकी रिक्वायरमेंट को डिटेल्ड में लिख के कॉन्ट्रैक्ट में मतलब फिलअप करता है। तो ये सारे पॉइंट्स अगर आप अपने कॉन्ट्रैक्ट में डलवाते हो, और ज़रूरी है अगर आप एक अमाउंट अच्छा, अच्छा अमाउंट पे कर रहे हो किसी भी कंपनी को, लाइक 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख तक, तो आपको ये बनवाना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। विदाउट इसके मुझे नहीं लगता कि आपको प्रोजेक्ट स्टार्ट ही करना चाहिए, क्योंकि अगर आप विदाउट इसके प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे हो, विदाउट एनी कॉन्ट्रैक्ट आप प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे हो, इट मीन कि आप खुद का लॉस कर रहे हो। समझ चलो भविष्य में अगर आगे चलकर कुछ प्रॉब्लम होती है तो फंसोगे आप, आप कोई लीगल एक्शन भी नहीं ले सकते। तो इन सब चीज़ों को ज़रूर ध्यान रखो। और नेक्स्ट टाइम जब भी आप एप्लीकेशन बनवाने जा रहे हो, कोई बड़ा एप्लीकेशन, कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, क्योंकि यार इट्स अ बिजनेस, मतलब एक बड़ा अमाउंट, उतने अमाउंट में आप और भी दूसरा बिजनेस कर सकते हो यार। उतने अमाउंट में आपको, मैं जहाँ तक मैं समझता हूँ आजकल 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख में घर रेडी हो जाते हैं। तो वो उतना सारा पूंजी आप एक, एक बार दे रहे हो किसी कंपनी को, तो आपको ये सारी चीज़ें करवानी ही चाहिए, ठीक है। तो आई होप दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा, तो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।